Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज मैं आपको BLEVE के बारे में बताऊंगी कि BLEVE क्या होता है। ठीक है, ऐसी क्या सेफ्टी प्रिकॉशंस है जो हम ये BLEVE के दौरान ले सकते हैं, BLEVE का फुल फॉर्म क्या होता है इसके बारे में बताऊंगी। ठीक है, तो आज का टॉपिक है BLEVE, तो इसके बारे में मैं आपको बताती हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी BLEVE क्या होता है। तो BLEVE किसके लिए स्टैंड होता है? BLEVE stands for B for है boiling, L for है liquid, E for है expanding, V for है वेपर और ई फॉर है explosion. ठीक है, आपको थोड़ा समझ आएगा इससे, boiling, liquid, expanding, vapour, explosion. ठीक है, क्या होता है जब भी कोई liquid, liquid material boiling, boiling के लिए रखा जाता है, उसमें से जो रिलीज़ होने वाली वेपर्स हैं वो explosion में कैसे चेंज हो जाती हैं। ठीक है, क्या होता है ऐसा कि explosion हो जाता है। देखिए, कोई भी एक टैंक है, ठीक है, अब मान लीजिए उसमें कोई भी केमिकल है या कोई पेट्रोलियम मटेरियल ही है जिसको यूज़ करने के लिए बॉयल किया जा रहा है। ठीक है, तो क्या होगा, उसका जो टेम्परेचर है वो उसके boiling point से ज़्यादा हो जाएगा, तो क्या होगा, उसमें explosion हो जाएगा, मतलब कि वो ब्लास्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये सिचुएशन कैसे क्रिएट होती है explosion होने की? अब मान लीजिए कोई भी flammable, highly flammable material है, ठीक है, अब वो किया जा रहा है एक टेम्परेचर पे बॉईल किया जा रहा है, जो उसका boiling point है उस पे रख के उसे बॉईल किया जा रहा है। अब अगर उससे ज़्यादा उसे बॉइलिंग टेम्परेचर मिलेगा तो क्या होगा, वो ब्लास्ट होगा ना। तो इससे हम कैसे प्रिवेंशन ले सकते हैं, तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगी। पहले आपको एक एग्जांपल देती हूँ कि ऐसी सिचुएशन कैसे क्रिएट हो सकती है कि उसका boiling point जो है वो इंक्रीज़ हो जाए और जिसकी वजह से explosion हो जाए। तो ये मैं आपको बताती हूँ। अब देखिए, जैसे कि कोई भी बॉयल, बॉयलर है, ठीक है, कोई भी कंटेनर है जिसमें ये जो मटेरियल है बॉईल किया जा रहा है, मान लीजिए उसमें कुछ ऐसा होल हो गया है या कुछ ऐसी प्रॉब्लम आ गई जिसकी वजह से अभी हमें वेल्डिंग करनी है। ठीक है, तो क्या करेंगे अब, वेल्डिंग अगर करेंगे तो क्या होगा, उसकी जो वेपर्स हैं वो अंदर तक चली जाएंगी और क्या होगा, pressurized हो जाएगा वो और ज़्यादा। उसके बाद वेपर अगर उसके अंदर जाएगी तो क्या होगा, explosion हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे उसके लिए, देखिए, ये तो सिचुएशन पहले मैंने बताई कि क्या होता है। किसी भी जो बॉयलर है या कंटेनर है, उसमें जो भी मटेरियल है उसे बॉयल किया जा रहा है तो उसको एक्स्ट्रा हीट मिलती है, एक्स्ट्रा boiling point उसका इंक्रीज़ होता है, तब ये explosion होता है। तो ये कंडीशन हो गई कि वेल्डिंग जब की जा रही है तो उससे जो स्पार्क निकल रहे हैं, वेपर्स भी निकल रही हैं, वो अगर वेपर्स उसके अंदर चली जाती हैं, जो उस पाइपलाइन में अगर वेल्डिंग कर रहे हैं, वो मान लीजिए टैंक में ही कोई होल है, कोई लीकेज हो रहा है, उसमें वेल्डिंग कर रहे हैं, तो क्या होगा, वो pressurized हो जाएगा क्योंकि उसके अंदर एक्स्ट्रा वेपर्स जा रही हैं, तो क्या होगा, explosion हो जाएगा। ठीक है, अब इससे बचा कैसे जा सकता है, इसके बारे में बताती हूँ। देखिए, सभी जगह अगर हम सेफ्टी प्रिकॉशन लेते हैं तो क्या होता है, कोई भी एक्सीडेंट होने से हम बच सकते हैं। तो सेम इसमें भी है कि हम BLEVE को कैसे रोक सकते हैं। ठीक है, तो ये मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए, अभी उस टैंक में लीकेज हो गया है, हमको उसका काम भी करना है और वो लीकेज भी ठीक कराना है, और होगा कैसे, वेल्डिंग के थ्रू ही ठीक होगा। तो हम उसमें ऐसा क्या लगा दें कि जो एक्स्ट्रा वेपर्स है वो उसके अंदर जा ही ना पाए, उसके अंदर एंटर ही ना कर पाए। तो देखिए, हम यहाँ पे यूज़ करते हैं NRC का, जिसका मतलब है नॉन रिटर्निंग वॉल्व। ठीक है, तो उसका मैं आपको डायग्राम दिखाती हूँ। ये देखिए, ये है नॉन रिटर्न वॉल्व। ठीक है, इसको अगर हम उसके अंदर फिक्स्ड कर देते हैं तो क्या होता है, कोई भी एक्स्ट्रा pressure या एक्स्ट्रा वेपर्स जो हैं वो उसके अंदर नहीं जा पाएंगे, क्योंकि ये फ्लेम अरेस्टर है और थर्मल कट ऑफ वॉल्व है इसके अंदर। ठीक है, क्या है ये फ्लेम अरेस्टर है, तो कोई भी फ्लेम, एक्स्ट्रा फ्लेम इसके अंदर नहीं जा सकती है, इसलिए ये नॉन रिटर्न वॉल्व अगर हम उस पर फिक्स कर देते हैं तो हम इजीली वर्क कर सकते हैं। ठीक है, नॉन रिटर्निंग वॉल्व का ये डायग्राम है और इसमें क्या दिया गया है, नॉन रिटर्निंग वॉल्व जो वो प्रिवेंट करती है हमें किसी भी गैस अपोजिट डायरेक्शन अगर नॉर्मली आ रहा हो गैस फ्लो तो क्या होता है उसको रोक लेता है ये। ठीक है, कोई भी एक्स्ट्रा वेपर्स अगर उसके अंदर जा रही हो तो वो उसको भी बचा लेता है, एज, एज अ अरेस्टर ये काम करता है। ठीक है, तो नॉन रिटर्न वॉल्व अगर हम इस पर फिक्स करते हैं तो हम ऐसे इससे बच सकते हैं BLEVE से। साथ ही हम जैसे कोई कंटेनर है उसमें गैसेस रखी हुई हैं, मान लीजिए कोई केमिकल ही रखे हुए हैं कंटेनर्स में या छोटे जो सिलेंडर्स रहते हैं उनमें, तो उसमें भी ये कंडीशन, ये सिचुएशन क्रिएट हो सकती है, अनसेफ कंडीशन बन सकती है। तो एक रहता है फ्लैशबैक अरेस्टर। तो फ्लैशबैक अरेस्टर अगर हम यूज़ करते हैं तो जो भी ये बी BLEVE की सिचुएशन रहती है वो क्रिएट नहीं होती है। ये देखिए, ये फ्लैशबैक अरेस्टर इस टाइप के होते हैं। अगर हम इसे किसी भी कंटेनर पे फिक्स कर देते हैं तो क्या होता है, कोई भी एक्स्ट्रा वेपर्स उसके पास तक नहीं जा पाती है, उसके अंदर तक नहीं जा पाती है और explosion नहीं होता है। ठीक है, इसको फिक्स कर दिया जाता है उस कंटेनर पे, उस टैंक पे, जिससे कि explosion ना हो, BLEVE की ऐसी भी कोई कंडीशन ना बने जिसकी वजह से explosion हो जाए। ठीक है, देखिए ये कुछ कंटेनर हैं, ये दो कंटेनर रखे हुए हैं, इसमें ये लगा हुआ है फ्लैशबैक अरेस्टर। तो इसकी हेल्प से हम ये चीज़ें सेफ रख सकते हैं। अगर हमें कोई भी ऐसी सिचुएशन है, ऐसे वर्क करना है, तो हम क्या कर सकते हैं, फ्लैशबैक अरेस्टर का लगा सकते हैं या नॉन रिटर्न वॉल्व लगा सकते हैं, जिनसे हम सेफ्टी प्रिकॉशन प्रिवेंट कर सकते हैं अपने वर्क एरिया पे, इंडस्ट्री में। तो इस तरीके से ये जो BLEVE है वो इस तरीके से वर्क करता है और इससे अगर हम बचना चाहते हैं तो हम ये प्रिकॉशन लेके अपनी सेफ्टी प्रिवेंट कर सकते हैं, साथ ही अपने वर्क एरिया को सेफ रख सकते हैं। क्योंकि जो BLEVE है ये क्या है, हज़ार्डियस सिचुएशन जल्दी क्रिएट कर सकता है अगर ऐसी कोई सिचुएशन बनती है तो। और अगर एक बार इसमें Fire लग जाए तो इसे बचना भी और बुझाना भी थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो पहले से अगर हम सेफ्टी लेके चले तो ऐसा कोई एक्सीडेंट नहीं हो पाएगा। तो ये थे इसके सेफ्टी प्रिकॉशंस और BLEVE के बारे में मैंने आपको आज बताया। So thank you.